नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ram fajge और स्वागत है आपका अपने चाहते चैनल पे जिसका नाम है Ram Babarao Fajge. और हर रोज़ की तरह मैं आपके लिए नए टॉपिक के साथ आता हूं। तो आज का अपना टॉपिक है fogging in pharma. जो fogging करते हैं वो किस लिए होती है Pharma इंडस्ट्री में, कौन सा fogger यूज़ होता है, क्या कैपेसिटी है, कौन सा मॉडल है, और डिसइंफेक्टेंट प्रिपरेशन का पहले से मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, तो आप वो वीडियो भी चेक कर सकते हैं। मगर हाँ दोस्तों, वो वीडियो खाली ओनली फॉर मेंबर्स के लिए है। तो अभी तक आपने मेरे चैनल की मेंबरशिप नहीं ली है तो आप जल्दी से ज्वाइन बटन क्लिक करके मेंबरशिप लो और वो वीडियो आप देख सकते हो। तो इसका प्रोसीजर, फ्रीक्वेंसी क्या है, क्यों fogging होती है, कैसे fogging करना चाहिए, और जो area volume है वो कैसे कैलकुलेशन होता है, फ्लो रेट जो fogging का है वो कैलकुलेशन क्या है, फ्रीक्वेंसीज की क्या है, क्लीनिंग कैसे होती है, ये सब सवालों का आंसर मैंने इस वीडियो में कवर किया है। तो आशा करता हूं कि दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। तो आप ये वीडियो स्किप मत करिए, पूरा समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो fogging है वो क्यों होती है और क्या-क्या प्रोसीजर है, ये हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो fogging in pharma जो fogger यूज़ होने वाला है उसका जो मेक है वो ULV fogger का है, उसकी कैपेसिटी 2 लीटर की है। और जब भी हम लोग उसको यूज़ करते हैं उस टाइम उसका एंगल होना चाहिए 45 डिग्री का। area volume जो क्यूबिक फीट में आता है उसका फॉर्मूला है, जो एरिया का वॉल्यूम निकालना है उसके लिए लेंथ, विड्थ और हाइट, या ब्रीथ भी बोलो तो लेंथ, विड्थ और हाइट करके जो भी आपका एरिया होगा उसका लेंथ कितना है, विड्थ कितना है और हाइट कितना है, इनको आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको एरिया का वॉल्यूम आएगा। ये वॉल्यूम आपको इसलिए चाहिए दोस्तों कि जो fogging करते हैं, fogging के लिए हमको एरिया का वॉल्यूम कितना है उसके हिसाब से हमको सॉल्यूशन कितना लेना है वो डिसाइड होता है, और कितने टाइम के लिए fogging करनी है उसके सरफेस एरिया के हिसाब से। ये सबसे मेन इम्पोर्टेंट चीज़ है। एरिया का आपको रिक्वायरमेंट है, area volume, उसका सॉल्यूशन क्वांटिटी और fogging टाइम।
तो नीड ऑफ fogging, fogging हम लोग क्यों करते हैं? तो to control the microbial load. जो भी अपने पास अपने एरिया में माइक्रोबियल लोड जो बढ़ रहा है उसको कंट्रोल में रखने के लिए fogging होती है। तो माइक्रोबियल लोड मेथड जो, जो भी माइक्रोबियल का काउंटिंग होना है उसके लिए कौन-कौन सी मेथड यूज होती है, तो वो मेथड है petri dish method, swab sampling और एयर सैम्पलिंग। ये मेथड यूज करके हम लोग या क्यूसी पर्सन उसका माइक्रोबियल लोड काउंट करते हैं क्वालिटी कंट्रोल में। तो जो fogger है, fogger का जो फिल्टर होता है उसकी इंटीग्रिटी हमेशा हमको चेक करनी है। अगर वो डैमेज होता है तो उसका Replacement है एवरी फोर मंथ, और इफ डैमेज अगर ख़राब होता है तो हमको चेंज करना है। तो रिक्वायरमेंट आपको क्या है, वायरोसिल जो है, वायरोसिल से हम लोग सॉल्यूशन बना के fogging करने वाले हैं। तो वायरोसिल है क्या, ये चीज़ एक्चुअली है क्या, तो वो देखते हैं हम लोग। Virosil is a surface disinfectant. Disinfectant मतलब कि आपको जो भी है, हम लोग हैंड सैनिटाइजर यूज करते हैं घर में, अगर हमको मॉपिंग करनी है तो डिसइंफेक्टेंट जैसे कि सेवलॉन, डेटॉल, या आपने नाम सुना ही होगा, उसी तरह ये वायरोसिल भी डिसइंफेक्टेंट है। डिसइंफेक्टेंट उसमें भी ये सरफेस डिसइंफेक्टेंट है, मतलब जो भी फ्लोर है, फ्लोर के ऊपर, सरफेस के ऊपर जो भी fungi, protozoa, viruses, moulds, algae ये सब आ रहा है, उसको किल्स करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए ये यूज होता है। It's a clear, colourless, odourless and tasteless disinfectant. ठीक है, ये क्लियर है, कलरलेस है, ओडरलेस है और टेस्टलेस भी है। नॉन कार्सिनोजेनिक और नॉन म्यूटाजेनिक। तो ये कार्सिनोजेनिक मतलब कैंसर पैदा नहीं करता है, और नॉन म्यूटाजेनिक, म्यूटाजेनिक मतलब इसकी किसी दूसरे इसके साथ कोई रिएक्शन नहीं होती है, तो इसलिए ये और भी फायदेमंद है। तो यही fogging के लिए दोस्तों, और मैं आपको एक यहाँ बहुत ही इम्पोर्टेंट आंसर देने वाला हूँ, जो कि ये fogging अभी वायरोसिल यूज होता है, उससे पहले कुछ ईयर पहले फॉर्माल्डिहाइड और पोटेशियम परमैंगनेट यूज होता था, तो वो अभी बंद किया है और उसके चलते ये वायरोसिल अभी हम लोग fogging के लिए यूज करते हैं।
तो वायरोसिल सॉल्यूशन जो 20% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम हमको यूज करना है, तो ये वायरोसिल में एक्चुअली केमिकल कंपोनेंट क्या-क्या है, तो केमिकल कंपोनेंट में आता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो कि एच टू ओ टू बोलते हैं, वो कितना होता है तो 10% वेट बाय वॉल्यूम होता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड वायरोसिल में। और डाइल्यूटेड सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 जो कि 0.01% वेट बाय वॉल्यूम मात्रा में होता है। This is a chlorine based disinfectant. ये और ये जो वायरोसिल है सिल्वर नाइट्रेट के कारण क्लोरीन बेस्ड डिसइंफेक्टेंट है। It helps to give a synergistic action against all kind of viruses. सभी प्रकार के virus, bacteria, fungi, yeast, protozoa, moulds and algae के खिलाफ ये अपनी एक्शन करता है, उनको किल्स करता है। इसलिए वायरोसिल fogging में यूज होता है। और कितने मात्रा में, 20% के मात्रा में यूज करना है। तो इसके लिए हमको क्या-क्या चाहिए, फॉगर चाहिए, एस एस कंटेनर चाहिए जो कि 50 लीटर का है। ये 50 का ही चाहिए इसलिए कि आपको जितना एरिया है, कितना सॉल्यूशन लगता है उसके हिसाब से आपके पास अगर एरिया छोटा है तो आप छोटे कंटेनर ले लो। तो यहाँ मैंने फॉर एग्जांपल 50 लीटर का दिया है। मेजरिंग मग जिसमें कि मेजरिंग, आ, होनी चाहिए, जैसे कि पच, आ, point five, one litre, two ली-, आ, one point five, two litre, ऐसे मेजरिंग होनी चाहिए। वो कैलिब्रेटेड हो, मेजरिंग मग या मेजरिंग सिलेंडर, इलेक्ट्रिक सप्लाई, ये हमको रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहले हमको एच यू ऑन ऑफ भी करना पड़ेगा, तो उसके लिए भी हमको पहले से प्रिकॉशनरी लेना पड़ेगा। पीपीई, तो पीपीई में क्या-क्या लगेगा, हैंड ग्लोव्स लगेंगे, गॉगल लगेगा क्योंकि ये आई इरिटेशन करता है और बॉडी या किसी भी कॉन्टैक्ट पार्ट्स को या अपने बॉडी में सरफेस में अगर कहीं टच होता है तो इरिटेट करता है, वहाँ जलन जैसी होती है, वाइट रैशेस आती है। तो इसलिए हैंड ग्लोव्स जब भी आप हैंडलिंग करोगे उससे पहले आपको हैंड ग्लोव्स पहनना है। Prepare the solution as per requirement, आपको जितना चाहिए उसके हिसाब से आप सॉल्यूशन बनाइए। Fresh disinfectant shall be prepared whenever required for fogging. और जब भी बनाओगे तभी आपको फ्रेशली नया जो ताज़ा बना हुआ है वही आपको यूज करना है। Discard the left over disinfectant solution by diluting it with water and then drain. तो आपको वाटर के साथ उसको डाइल्यूट करना है और ड्रेन पॉइंट में डिस्कार्ड करना है। Virosil 20% solution shall be use for fogging for production area. आपका जो भी एरिया है उसको fogging करने के लिए 20% वायरोसिल यूज करना है।
तो सबसे पहले हमको करना क्या है, all material should be remove. जो भी आपका एरिया में मटेरियल है उसको निकालना है, लेबलिंग करनी है और क्वारंटाइन एरिया में ट्रांसफ़र करना है। जो भी ओपन पार्ट्स इक्विपमेंट के है उसको क्लोज कवर करना है, श्रिंक रैप से करो या आप पॉलीबैग से करो, उसको कवर करके क्लोज करना। H U should be shut down during fogging. तो हमको fogging स्टार्ट करने से पहले ही हमको एच यू शट डाउन करो या नॉन फंक्शनल में, नॉन फंक्शनल मोड में डाल दो। Switch off the door interlocking, जो भी डोर्स है वो बंद कर दो। तो प्रोसीजर है, add 2 litres of disinfectant in the fogger. 2 litre क्यों डालना है कि अपने फॉगर की कैपेसिटी 2 लीटर की है। जो नीचे टैंक होता है फॉगर के, उसमें हमको जो हमने 20% सॉल्यूशन बनाया है। दोस्तों मैंने ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि मेरा दूसरा भी एक वीडियो है फॉगर के ऊपर, जिसमें मैंने आपको fogging का सॉल्यूशन कैसे बनाते हैं और fogging एक्चुअल कैसे चलती है वो आपको डेमो दिखाया है उस वीडियो में। और वो वीडियो ओनली फॉर जो मेंबर्स है उनके लिए ही है। तो आप अगर मेंबर्स होंगे तो तभी आप एक्सेस कर पाओगे उस वीडियो का। अगर नहीं है, अगर आप चाहते हो तो आप जल्दी से ज्वाइन करके मेंबरशिप ले ले और वो वीडियो देख सकते हो। तो 2 लीटर हमने सॉल्यूशन फॉगर में डाल दिया, क्लोज कर दिया उसकी लीड, और वो फॉगर हमने टेबल के ऊपर या बेंच के ऊपर रखना है ताकि वर्किंग हाइट पे आ जाए, ठीक है। और fog spreads in a whole area, ताकि हमको पूरा एरिया कवर करना है। जितना भी आपका प्रोडक्शन का एरिया है या कोई भी एरिया हो जो fogging करना है उसको हमको पूरा एरिया कवर करना है। Connect the fogger to the main supply, electric supply को कवर कर दिया। Start the fogger and ensure that there is a no barrier in the path of the fog. जो भी आप फॉग, fogging कर रहे हो उसका जो स्प्रे जा रहा है उस स्प्रे में कोई भी बैरियर दूसरा कुछ आना नहीं चाहिए, कोई पार्ट आ गया, दीवार आ गई, ऐसा होना नहीं चाहिए, ताकि वो पूरे एरिया में फैल सके। अगर बैरियर आया तो वो पूरे एरिया में स्प्रे जाएगा नहीं। Adjust the fogging spray pattern by knob. अगर आपको जो fogging चल रही है उसका जो स्प्रे पैटर्न है बड़ा करना है छोटा करना है तो उसके फॉगर में वहाँ नॉब दिया है, उससे आप कर सकते हो।
Fogging to be done for specified time mention in SOP as per the area volume. Volume area का कितना है, स्पेसिफाइड टाइम कितना है, उसके हिसाब से आपको fogging करनी है। सॉल्यूशन भी उसके हिसाब से लेना है। Once the fogging is over, switch off the fogger and keep room close for recommended time period. जैसे fogging, fogging खत्म होती है तो आपको एरिया बंद करके उसको होल्ड कर देना है जो आपके एज पर एसओपी में लिखा है। During fogging, fogger shall be placed in a such a way gar-, garneted fumes, sorry, generated होना चाहिए यहाँ, generated fumes from the fogger to be covered to the entire area. जो भी फ्यूम्स हुई है वो पूरा एरिया कवर होना चाहिए। After fogging in production area, corridor, change room और क्लोज द डोर प्रॉपरली। सभी का डोर आपको क्लोज करना है। Entry door of airlock, change room, ये सभी आपको क्लोज करना है। फॉर एग्जाम्पल हजार, हजार एम एल है, मतलब 1 litre disinfectant solution shall be use for fogging 1000 cubic feet of room volume. हजार के लिए 1000 फीट क्यूबिक फीट का एरिया आपको लेना है। तो ये कैलकुलेशन के लिए for example if area, if volume of room is 10,000 cubic feet, then total quantity of disinfectant shall be used 10,000 ml, and if volume of a room 12,150 cubic feet, then total quantity of the disinfectant shall be used approx 12,200। जैसे 150 है तो यहाँ उससे कम नहीं लेना है, हमने 200 एम एल ले लिया, मतलब बारह सौ, अ, twelve thousand twelve hundred M L solution ले लिया। ठीक है, ये मतलब जो ये पीपीई है आपको ऑपरेशन में भी क्लीनिंग में भी यूज करने हैं। और जब भी fogging करते हो आपको मैन मूवमेंट बंद कर देनी है, ताकि ये आपको आई को इरिटेशन भी करेगा और fogging भी प्रॉपर नहीं होगी। तो ये fogging का टाइम हम लोग fogging time for spray disinfectant solution for the area, तो एरिया के लिए आपको fogging का टाइम कैसे कैलकुलेट करना है, टाइम के लिए quantity of the solution M L, M L में ले, ले, लेना है आपको, जितने लिए हो divided by flow rate of the disinfectant M L per minute. मतलब आपने समझ लो कि एक लीटर सॉल्यूशन लिया है, एक लीटर सॉल्यूशन लेके आपको पर मिनट में सॉल्यूशन कितना गया है ये करना है। तो आप जैसे वन लीटर को पर मिनट में आपने जितना आया सॉल्यूशन स्प्रे करके आपको पहले वैलिडेट करना पड़ेगा और उतना जो सॉल्यूशन एक मिनट में आ रहा है डिवाइडेड बाय आप ये जो टोटल क्वांटिटी है डिवाइडेड बाय में समझ लो आपने वन लीटर लिया है और आपका एक मिनट में जा रहा है समझ लो फॉर एग्जांपल 200, तो आपको इसको थाउजेंड बाय टू हंड्रेड करोगे, ये दोनों भी एम एल में ही है, तो जो आएगा वो आपको स्प्रे रेट मिलेगा और उसके हिसाब से आपको टाइम उतना लगेगा, उतना मल्टीप्लाई करते रहना है। When fogging is over keep the area close for, जो भी आपके एसओपी में टाइमिंग दिया है उसके हिसाब से आपको एरिया जैसे कि आधा घंटा या एक घंटा उसके लिए आपको एरिया होल्ड कर देना है, ताकि वो सभी जो फ्यूम्स जनरेट हुई है वो फ्यूम्स सभी फ्लोर पे, सभी वॉल पे, दीवारों पे वो जाके डिपॉजिट हो जाए। Record the operation in a equipment log book, log book में आपको एंट्री करनी है और जो भी आपको टाइम दिया है उसका टाइम खत्म होने के बाद आपको एरिया एच ऑन कर देना है और फिर आपको आधा या एक घंटे के लिए एरिया में एच यू रन करना है ताकि वो फ्यूम्स है वो सर्कुलेट हो जाए। Switch on the door interlocking, फिर आपको इंटरलॉकिंग ऑन करना है और area shall be clean and sanitize again properly before starting any activity. और जब भी आपको नेक्स्ट एक्टिविटी करने से पहले आपको एरिया टाइप भी करना है और तभी जाके आपको नेक्स्ट एक्टिविटी स्टार्ट करना है। और ये एक्टिविटी आपको fogging की एक्टिविटी fogging रिकॉर्ड में मेंशन करनी है, लिखनी है। तो ये fogging की फ्रीक्वेंसी क्या है, तो जो भी एसओपी होगी इसके हिसाब से, या कोई एरिया में मॉडिफिकेशन होता है, मेजर सिविल वर्क होता है और एरिया अगर शटडाउन है वन वीक या वन वीक से ज़्यादा, माइक्रोबियल काउंट अगर आपका हायर साइड पे आ रहा है, तो ये सभी आपकी फ्रिक्वेंसीज है fogging करने के लिए। ठीक है, फिर जो है fogging हो गई, fogging के बाद आपको जो fogger है उसका क्लीनिंग करना है। Dilute the left over quantity of the virosil solution with the potable water and drain out. तो उसको जो भी बचा हुआ सॉल्यूशन है वायरोसिल का उसको पोर्टेबल वाटर के साथ डाइल्यूट करना है और ड्रेन पॉइंट में डिस्ट्रॉय करना है। Fill the half of volume of potable water and shake vigorously and drain water. ठीक है, उसको पानी डाल के थोड़ा सा सेक करके ड्रेन आउट करना है। मॉप आउटर सरफेस जो भी है उसका फॉगर का आउटर सरफेस मॉप करना है, cable wire lint free cloth से क्लीन करनी है और लेबल अटैच करना है और इसका क्लीनिंग टाइम लॉग बुक में एंट्री करनी है। तो ये था fogging, fogging का सॉल्यूशन, उसका एरिया का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, टाइमिंग कैसे निकालते हैं, क्या सॉल्यूशन यूज़ होता है, कितने परसेंटेज में में यूज़ होता है, उसका कंपोनेंट, फॉगर कौन सा यूज़ होता है, क्या कैपेसिटी है फॉगर की, तो ये सभी मैंने इस वीडियो में कवर किया है। तो आशा करता हूँ कि ये आपको सभी समझ आया होगा। अगर कोई आपके इसमें डाउट्स है तो आप मुझे डेफिनेटली कमेंट्स करके पूछ सकते हो। और दोस्तों, मेरे चैनल को अभी तक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको रिक्वेस्ट है कि लाइक, शेयर और अपने दोस्तों के साथ शेयर मत आ, करना भूलिए और करते रहो हैश interviewkitaiyari। और आप आई बटन या डिस्क्रिप्शन वीडियो का चेक करके बाकी के वीडियोस की लिंक चेकआउट करके दूसरे वीडियोस भी देख सकते हो। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में कुछ ऐसे ही नए टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।